नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज बत्तीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में इनका व्यापार है, जो ग्रोथ मिलना चाहिए वो मिल नहीं पा रहा और वैवाहिक जीवन में थोड़ी परेशानी चली थी, तो आगे के जीवन के बारे में इनको जानना है कि आगे का जीवन कैसा रहेगा, हथेली पर क्या पॉजिटिविटी क्या नेगेटिविटी है, इस महत्वपूर्ण विषय पर भी जानना है। और शनि पर्वत पर मोल जैसी आकृति दिखती है, तो इसका क्या विशेष अर्थ होगा। आप इनके थंब पर भी इनको मोल जैसा आकृति नजर आ रहा है, तो इसका भी क्या अर्थ होगा, इस महत्वपूर्ण विषय पर भी इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंतित ना रहें, बिल्कुल चिंता ना करें। आपके क्वेश्चंस को मैंने सुन लिया है, देख लिया है, जान लिया है। अब बताने का कोशिश करूंगा, जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर हम बारीकी पूर्वक अध्ययन करेंगे और बताएंगे। तो पहले तो जब मोल की बात हो गई तो मोल के विषय में ही हम बात कर लेते हैं। मोल को ही देख के हम समझ लेते हैं कि ये मोल आपको कैसा परिणाम दे रहा है, अच्छा दे रहा है, खराब दे रहा है। तो आइए देखते हैं और समझते हैं कि मोल का क्या विशेष अर्थ होगा। अब देखिए, सैटर्न पर्वत पर एग्जैक्टली में ये मोल है। अब सैटर्न पर्वत पर मोल बनना ठीक नहीं माना जाता, अशुभ माना जाता है, ये मेरा मत है। अब इसके क्या नेगेटिव इंपैक्ट आते हैं? इसके नेगेटिव इंपैक्ट आते हैं, जातक एकांतवादी रहना पसंद करते हैं, जातक कभी-कभार सन्यासी भी बन जाते हैं। अपने भौतिक सुख से, सामाजिक सुख से इनको कोई विशेष मतलब नहीं रह जाता है। और एक समय ऐसा भी जीवन पर आता है जिस समय इनको ऐसा प्रतीत होता है कि अब लाइफ में ये पैसे का कोई सुख नहीं है, कोई अहमियत नहीं है, अब जीवन पर जो करना था कर लिया, अब संन्यास ही ले लेता हूँ। और ये एक नेगेटिविटी इसलिए भी है क्योंकि मान लिया जाए आप परिवार से जुड़े हुए हैं, आपकी आप शादीशुदा है, आपके बच्चे हैं, आपके परिवार हैं, अगर आप एकांतवादी जीवन बिताना चाह रहे हैं या आप एकांतवादी बनना चाह रहे हैं तो आपके परिवार का देखभाल कौन करेगा। तो ये एक प्रकार की नेगेटिविटी है कि आपका एक बड़ा पूरा परिवार है, उसको आप छोड़ के सन्यासी बनने के लिए इच्छुक हो जाते हैं। सबसे बड़ी नेगेटिविटी तो ये होती है। एकांतवास में रहना इनको पसंद होता है और कुछ लोग डिप्रेशन में भी चले जाते हैं, कुछ कारणों की वजह से डिप्रेशन में भी चले जाते हैं। किसी से बात करना विशेष पसंद नहीं होता, किसी के साथ रहना विशेष पसंद नहीं होता और कुछ समय में ये नुकसान भी कराता है। जैसे अगर आपका व्यापार बहुत बड़ा चल रहा होगा, जितनी कामयाबी आप उम्मीद कर रहे होंगे वो मिल नहीं पा रही होगी। अब कुछ लोग मुझसे प्रश्न करते हैं, गुरुजी ये मोल बनता कैसे है? तो पाप दृष्टि होने की वजह से अगर किसी कारणवश आपके योगकारक ग्रह या शनि पर किसी प्रकार से पाप दृष्टि का साया हो जाए, या फिर शनि त्रिक स्थान में बैठ के बहुत ज़्यादा अस्त का हो जाए, या फिर शनि वक्री होके गलत घर में जाके बैठ जाए जो आपको नेगेटिव इम्पैक्ट दे, मारक स्थान का स्वामी होके नेगेटिव इम्पैक्ट दे और वो गलत स्थान में बैठ जाए, तो इस कारणवश मोल बनता है। तो महादशा या अंतर्दशा के अनुसार इसका उपाय ज़रूर किया जा सकता है, सार्थक उपाय इसके हैं, मैं बता दूंगा। इसके लिए मुझे कुंडली देखने की आवश्यकता पड़ेगी, तो ये एक नेगेटिविटी ज़रूर है। इसके उपरांत अगर देखा जाए तो ये मोल है ही नहीं, तो इसको लेके आपको चिंतित रहना ही नहीं है। जो मोल नहीं है उसको ज़बरदस्ती मोल बनाना भी अनुचित है। उसको ना तो ज़बरदस्ती मोल बनाने का प्रयास करें और ना ही ज़बरदस्ती मोल बनाना जायज़ है कहीं पर से। चलो ये दो महत्वपूर्ण बात हो गई, मैंने दिखा दिया आपको कि क्या दो चीज़ें थी नेगेटिव में। और अगर नेगेटिव पर बात कर रहा हूँ तो जी हाँ, विवाह रेखा जब मैंने देखा तो मुझे एक विवाह रेखा हल्की लाइट दिखी, दूसरी विवाह रेखा थोड़ी डार्क दिखी, तो दो शादी के योग बन रहे थे। और यहाँ पर से डिस्टर्ब शुक्र वाला नज़र जरूर आया, जो कि ये इंडिकेट कर रहा है कि जातक का मानसिक तनाव और पहले विवाह में दिक्कत। तो ये दिक्कतों का परिचय ये करा रहा था, जहाँ तक मैं चीज़ों को देख पा रहा हूँ एवं समझ पा रहा हूँ। चलो ये तो हो गई बात, ये नेगेटिव। अब पॉजिटिविटी पर विचार कर लें हम। ऐसा नहीं है कि पॉजिटिविटी हाथ पर नहीं है, बढ़िया पॉजिटिविटी है, शानदार पॉजिटिविटी के साथ हथेली है आपकी। अब उस पॉजिटिव चीज़ को भी हम देख लेते हैं और समझ लेते हैं और जान लेते हैं। तो पॉजिटिविटी में क्या है? पॉजिटिविटी में ना भाग्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त है, एकदम पतली, और पतली भाग्य रेखा का बड़ा उम्दा फल आता है। आगे भी भाग्य रेखा बहुत ज़बरदस्त होकर चल रही है, जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा का साथ है, तो भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं। इवन भाग्य रेखा आला दर्जे की मान ली जाएगी इस केस में, एकदम भाग्य रेखा बहुत ज़बरदस्त है, बहुत बढ़िया, एकदम आला दर्जे की। चलो ये तो हो गई महत्वपूर्ण बात। अब अगर हम आगे विचार कर लें और क्या क्या चीज़ें हैं हाथ पर पॉजिटिविटी में, तो एक ज़बरदस्त दिख रही है सूर्य रेखा, ये वाली सूर्य रेखा भी देखो, सूर्य रेखा पर एक त्रिभुज जैसी आकृति और यहाँ पर एक और त्रिभुज, दो दो त्रिभुज। अगर सूर्य रेखा पर किसी प्रकार से त्रिभुज बन जाए तो जातक का भाग्योदय पैंतीस वर्ष के बाद होता है। और यहाँ पर एक बढ़िया सा स्क्वायर या रेक्टेंगुलर शेप की आकृति दिख रही है, जो कि लगभग ये आपके छत्तीस वर्ष के बाद है, तो ये भी बेनिफिट कराती है। बुद्ध रेखा बढ़िया बनी हुई है, लेकिन थोड़ा आप ध्यान से देखेंगे ना तो थोड़ी कम डार्क दिख रही होगी। जब लाइट बुद्ध रेखा रहे ना तो थोड़ा बिजनेस में उतार चढ़ाव को बताती है। ये वाली भी एक बुद्ध रेखा आगे बढ़ रही है, इसका भी रेमेडी हो जाएगा डार्क होने का। बाकी बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, एक ट्रायंगल यहाँ भी है, तो पैसा कमाने तो आता है, बढ़िया कमा लोगे आप। ये सब भी आपके भाग्य रेखा के ही ब्रांचेस हैं, जो कि आपके विदेशी धरती से धन लाभ को बता रहे हैं, चांसेस पूरे बन रहे हैं, पूरे बन रहे हैं। जीवन रेखा पर प्रगति की रेखा एक पार्टिकुलर समय के बाद है, जो कि विशेष तरक्की को बता रही है। कुछ कुछ राहु रेखाएं भी थी, तो जीवन में ये समस्याओं को भी उत्पन्न कराती है, जो कि एक सामान्य बात है, बहुत बड़ी बात है भी नहीं। समस्याएं जीवन में आती जाती रहती हैं, ये भी एक सामान्य बात है।
चलो ये तो हो गई इनकी पॉजिटिविटी नेगेटिविटी। क्वेश्चंस आगे का जीवन कैसा रहेगा, तो आपके लगभग छत्तीस वर्ष की आयु के बाद आपको विशेष चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। जीवन में परिवर्तन तय है। जीवन रेखा पर भी ये जो प्रगति की रेखा है ये इसी बात का परिचय करा रही है। इस केस में जातक के छत्तीसवें वर्ष के बाद जीवन में एक बहुत बड़ा परिवर्तन देखने को मिलता है। परिवर्तन इस प्रकार से होता है कि जातक को कोई कमी नहीं होती, जातक को कोई पैसे की दिक्कत नहीं होती। चलो ये तो महत्वपूर्ण बात हो गई। अब अगर हम आगे इनके हथेली के जनरल अध्ययन की तरफ चले तो चीज़ों को बढ़िया से बता देते हैं। पहले जीवन रेखा को देख लेते हैं। तो ये हो गई आपकी मस्तिष्क रेखा, ये हो गई जीवन रेखा। इंडिपेंडेंट नेचर, जातक बड़े इंडिपेंडेंटली कार्य करते हैं। कुछ प्रोग्रेस लाइन थी लाइफ में, बचपन से अच्छा बीता है जीवन। हाँ, कुछ कुछ राहु रेखाएं भी थी, तनाव रहा। एक राहु रेखा बीस वर्ष के आसपास भी थी, तनाव रहा। तेईस वर्ष में एक तरक्की थी, फिर एक लगभग छब्बीस में थी, सत्ताईस में एक दिक्कत था, अट्ठाईस में तरक्की, उनतीस में दिक्कत, तीस में एक दिक्कत चल रही है। एक बहुत बड़ी तरक्की आपका बत्तीस तैंतीस में वेट कर रही है, फिर एक चौंतीस में तरक्की है, फिर एक लगभग आपके सैंतीस साल के आसपास बड़ी तरक्की, जीवन रेखा बढ़िया। सैंतीस के बाद तो जीवन में स्मूथनेस है। एक उनचालीस में तरक्की, इकतालीस में तरक्की, फिर ये लगभग बयालीस में तरक्की, फिर लगभग पैंतालीस में, फिर लगभग पचास में, बावन में, चौवन में, उसके बाद भी एक बड़ी यात्रा फिफ्टी, फिफ्टी थ्री, फिफ्टी फोर में एक बड़ी यात्रा। आगे भी जीवन रेखा बेहतर, एक बढ़िया प्रोग्रेस लाइन थी आपकी लगभग सिक्सटी फोर के आसपास। उसके बाद भी जीवन रेखा ठीक दिख रही है। अगर आप ठीक से देखेंगे तो कुछ त्रिभुज जैसी आकृति दिख रही है, जो कि आकस्मिक धनलाभ को बताता है, जीवन पर होता ही है। मंगल रेखा बड़ी शानदार है, तो इस प्रकार की मंगल रेखा इस बात का परिचय कराती है कि जातक बड़े पोटेंशियल वाले होते हैं, बड़े एनर्जेटिक होते हैं। लग्जूरियस लाइफ के योग बने हैं सुख के, तो वो तो रहेगा आपका। थोड़ा स्ट्रेस का योग था, शुक्र पर ये लाइन थोड़ा स्ट्रेस को बताता है। बाकी ये सब लाइंस इंडिकेट करता है मनी मैनेजमेंट। जातक के जीवन में जब भी धन की आवश्यकता होती है आ जाती है। मंगल पर ये लाइंस इंडिकेट कर रही है जातक का टेंशन लेने का आदत, तो टेंशन आप लेते हैं। वैसे शुक्र प्रबल है, शादी के बाद भाग्योदय होना तय है, वाई भाग्यशाली होती है। पहले विवाह में दिक्कत था वो खत्म हो गया, अब आगे ठीक रहेगा। बाकी मंगल प्रबल है तो कंफर्टेबल लाइफ रहती है और एनर्जेटिक होते हैं ऐसे व्यक्ति। अपने स्वभाव, अपने पराक्रम, अपने समर्पण के दम पर ये जीवन को बहुत ही अच्छा बना लेते हैं। चलो ये तो हो गई इनकी पॉजिटिविटी नेगेटिविटी क्वेश्चंस। अभी इनके हथेली का हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। तो यहाँ पर से आ गया स्क्वायर स्पाम। प्लानिटरी कंडीशंस अच्छे हैं तो राज्यों कारक हथेली है, कंफर्टेबल लाइफ है, गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, बढ़िया थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, ये आकृति जो भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी, डिजायर्स के अच्छे लाइन्स है तो बड़े महत्वाकांक्षी और बढ़िया थंब है तो ऐसे व्यक्ति बड़े ईमानदार प्रवृत्ति के होते हैं, ईमानदारी पूर्वक जीवन को बिताते हैं। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार है, फिंगर के बीच में गैप है, थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के हैं, आपकी फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, दिल में कोई किंतु परंतु वाली बात नहीं है। टेंड करी अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर लंबे तो काफ़ी मेहनती, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फर्स्ट बैलेंस तक है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल।
बृहस्पति प्रबलतम स्थिति में वैल्यू मान सम्मान मिलेगा। ये कुछ लाइन्स है जो परोपकारी नेचर है, जातक सबके लिए करना चाहते हैं। मानसिक तनाव का योग बने हैं आपके, बने थे आपके तीस वर्ष तक तो कंप्लीट बने थे। इसके आगे की आपकी मस्तिष्क रेखा ठीक दिख रही है मुझे, हृदय रेखा भी ठीक है, सामान्य भावुकता है, आगे हृदय रेखा भी बेहतर है। विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, बैलेंस बढ़िया है तो दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा है तो भाग्य रेखा का साथ तो मिलेगा। हाँ, शनि पर यह मोल है, इसका रेमेडी मैं देखता हूँ क्या करना चाहिए आपके लिए। बाकी लाई ये आपका लाइन ऑफ एजुकेशन बढ़िया है तो समझदार है। सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है, सूर्य रेखा पर एक त्रिभुज जैसी आकृति है, एक से अधिक त्रिभुज जैसी आकृति है, इंडिकेट कर रही है पैंतीस वर्ष के बाद भाग्योदय, ये भी एक ज़बरदस्त सूर्य रेखा। बाकी छत्तीस वर्ष के बाद एक बेहतरीन आपकी भाग्य रेखा दिख रही है मुझे, यहाँ से भी एक बढ़िया सा रेक्टेंगुलर शेप का आकृति है। बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, यहाँ भी एक ज़बरदस्त आपका त्रिभुज है, तो ये इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट समझ लो, ऐसे व्यक्ति बिजनेस में आगे बढ़ते हैं। सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करेंगे। दोनों मंगल बढ़िया है तो हाईली एनर्जेटिक है आप, एनर्जी में कोई कमी नहीं है। उसके बाद देखा जाए तो भाग्य रेखा चंद्रमा से गया है तो विदेशी धरती से धन लाभ तो होगा। बाकी ये बुद्ध रेखा थोड़ी और सार्थक हो जाए तो फिर तो मज़ा ही मज़ा है। ये सब भी आपके विदेशी धरती से धन लाभ को बता रहे थे, जीवन पर होता ही है। चंद्रमा प्रबल है तो जातक के जीवन में पैसे आते ही हैं। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।